हलो बच्चो आयम अर्चना चोधरी हम क्लास 10 में चैप्टर कंट्रूल और कोडिनेशन पड़ रहे हैं हम प्लांट हार्मोन की स्टेडी कर रहे हैं पिछे लेक्षर में हमने ओगजी हार्मोन की स्टेडी की और उसे फंक्शन के बारे में देखा जाए सेल इनलार्जमेंट, एपिकल डॉमिनेंस, प्रिवेंशन और एपसिशन, मूवमेंट, रूट फोर्मेशन, टिशू कल्चा, फ्रूट ग्रोथ और विड्डी साइड यह है ओगजीन के फंक्शन आज का टोपिक है जिब्रेली में जिब्रेली हार्मोन हार्मोन एक्षर में ए जो कुछ हार्मोन को सिक्रीट करती है और यह हार्मोन दूसरे ओर्गन यह टिशू के फंक्शन को इफेक्ट करता है उसी तरह प्लांट में भी बहुत सारे हार्मोन मिलते हैं जैसे हमने पिछले लेक्षर में देखा ओगजीन, जिब्रेलीन, साइटोकाइन, इथाइलीन, यह सब प्लांट में सिक्रीट होने वाले कुछ हार्मोन है जो प्लांट की ग्रोथ और डवलोमेंट को इफेक्ट करते हैं आज का हमार टोपिक है जिब्रेलीन हार्मोन जिब्रेलीन हार्मोन भी एक कैमिकल है जो जापान में जापान में जो राइस क्रोप होती है ना उसमे सबसे परे देखने को मिला उसमें के जब राइस प्लांट है वह बहुत लंबे हो जाते हैं ठीक है ना लेकिन फ्लोवरिंग नहीं होती इस डिजीज को बोला गया है बेकने डिजीज बेकने डिजीज और चुकिस में कोई फ्रूट से नहीं लगा चुकिस में फ्लोवर इसको बोल जाता है फुलिस फुलिस सीडलिंग ठीक है और जो ये डिजीज है ये जिब्रेला फ्यूजी कोराई जो फंगस है उसकी वेशे होता है जिब्रेला फ्यूजी कोराई इस फंगस के वेशे ये विमारी होती है जिब्रेला दियार माइली एक टेट्रा साइकली ओर्गेनिक सबस्टांस होता है ठीक है न विस बिरिंग एबाउट सेल इलोंगेशन ओफ लीव इस्टेम एंड फूर इन फ्रूट्स इन प्लांट्स ये जो होर्मोन है ये लीव्स इसके फंक्षन होते है ये एफेक्ट करता है ग्रोथ को जिब्रेले प्रमोट ग्रोथ इन लीव्स स्टेम इंटर नोड और फूर्ट देयार यूज टू इंक्रीज इल्ड फूर्ट मुलग जो फूर्ट की जो इल्ड है उसको ये बढ़ाता है और सूगर इन सूगर के जैस जैसे यह जो रोजेट फोर मु Tensor Star अब ये बिल्कुल ये ऐसे से लोज फूर दिखता है बलकुल ये ऐसे हैं यह एसे ही दिखता है क्याँ imbalance क्योंकि जो इंटन नोड है उसकी लंबाई वहूल्थ ऐलफ है ये जैनेटीट किन आइगा लेकिन अगर इसमें treatment क्या आता है जिब्रेलिन का, तो inter node बढ़ जाती है बिना leaf के, बिना leaf के inter node में growth होती है, elongation होता है, इसको बोलते हैं bolting, ठीक है, और जो genetically dwarf plant होते हैं, वो तेज़ी से लंबे हो जाते हैं, उनकी length बढ़ जाती है, यह होता है जिब्रेलिन की effect से, Overcoming dormancy, जो dormant होते हैं, सुब तवस्ता में जो मिलते हैं, seed है, seed जल्दी sprout नहीं होती है, उन्हें एक time चाहिए होता है resting के लिए, जिब्रेलिन उस rest period को overcome कर देती है, मिला उस dormancy को, जब seed की जो dormancy है, उसे वो हटा देती है, उसे prevent कर देती है, ठीक है ना, dormant, bud and seed sprout represents of जिब्रेलि they can replace soul day and cold day requirement, कुछ जो plant होते हैं, उन्हें flowering से पहरे, soul day, बना, length of day time की आफशकता होती है, soul day की आफशकता होती है, और cold day requirement, इसे कहते हैं, vernalization जब जिब्रेलिन को apply के जाता है, तो soul day requirement होती है, plant की, और cold treatment, vernalization की requirement होती है, वो उसको replace कर देता है, मिला उसकी फिर आफशकता नहीं होती है, और plant flower करने लगता है, कुछ plant होते हैं, जिने mature होने में 2 साल लगते हैं, ठीक है ना, एक तो उनका सिर्फ growth period होता है, और दूसर साल में उसे flooring होता है, मिला इसके बीच में उन्हें cold treatment देना होता है, उसके कहता है, और soul day की requirement होती है, लेकिन अगर जिब्रेलिन एपलाई कर दे जाते हैं, तो दोने ही चीज़ रिप्लेस होती है, मिला ना तो soul day की ज़रता है, और ना ही cold day की requirement होती है, मिला उसको ये replace कर देता है, पार्थिनो कार्फिक fruit, जो बिना pollination के fruit बनते हैं, उसे कहते है पार्थिनो कार्फिक fruit, मलो उसे fertilization नहीं मिलता है, फर्टिलाजिशन नहीं होता है तो उसमें seed में नहीं बनती है, मलो ये seedless fruit होते हैं, जैसे example है, orange है, orange है, citrus है, निम्बू है न, वो भी होई बिना ग्रेफ्स हैं, बनाना है, ये सब seedless fruit होते हैं, तो जिब्रिलीन के application से हमें पार्थिनो कार्फिक fruit मिल जाते हैं, ये ओकजीन का भी ये effect होता है, ओकजीन से भी हमें पार्थिनो कार्फिक fruit मिलते हैं, अभी हमने देखा था यह बोल्टिंग है ना अगर जिप्रेलिन एपलाई करते हैं तो उसके ड्वार्फिज में जैनिटिक ड्वार्प्लांट जो होते हैं वह अपने नॉर्मस साइज में बढ़ जाते हैं जो प्लांट ग्रो होता है अपने नॉर्मस साइज में होता है तो य अप्लिकेस है जीब्रेलिन की, ग्रोथ, औरकमिंग, डॉरमेंसी, फ्लावरिंग, पार्थिम्रकारफिक फ्रूट और औरकमिंग ड्वार्फिज में, दूसरा हार्मोन है, साइ्टोकाइनि, जो ओगजीन हार्मोन है, जो अब हमने पड़े, जो में ग्रोथ हो रही थी, वो इ समय के वेशाी बनने के वेशे प्लांट ग्रोथ हो थी, लेकिन यह साइ्टोकाइनि मतलब सैयल डिवीजन, सैयल डिवीजन के वेशे, प्लांट में, ग्रोथ होती है तो यह dulu, ऐलके लाइन, अमेनो, प्योरिन प्योलि ठीक है, हुआ न? और अडिए्टीन डेरिवेतिव व नाचेर और हार्मों होता नवह संय क्या गया आरोग रूर टिक 讚़ा and morphogenesis differentiation क्या होते है यह last lecture में बताया गया है ठीक है morphogenesis plant के cell, tissue, organ organ system इन में differentiate होना cytokine is essential for cell division cell differentiation and morphogenesis prevention of sensations sensations मनलब aging maturity के बाद plant हो या animal हो degeneration के ओर शुरू हो जाता है और धिरे धिरे death के ओर बढ़ने लगता है इस process को बोलते है senses sense aging of leaf, mercury vegetable fruit and cut floor can be prevented by application of cytokine जो senses sense से plant को prevent करता है यह function भी है cytokine का accumulation of nutrient cytokine improve yield and quality of fruits resistance है they enhance resistance of plant to environment stress and disease बहुसाई environment stress होती है जैसे high temperature है scarcity of water है इससे यह prevent करता है और plant को बहुसाई disease से भी यह prevent करता है apical dominance application of cytokine overcome apical dominance apical dominance जब होती है ना प्लांट में तो प्लांट लेंथ बढ़ता है और जो इसके auxiliary bud है वो sprout करने लगती है तो यह है cytokine in के function cell division prevention of synthesis accumulation of nutrient resistance power apical dormant यह है synthesis यह green leaf है जब उसमें aging होती है ने leaf में तो यलो कलर्की हो जाती है उसमें colorful damage होने लगता है एबसिसिक एसिड यह ABA एबसिसिक एसिड अब तर हमने जो भी हार्मोन देखें उनकी वैसे प्लांट ग्रोथ कर रहा था है ना लेकिन जैसे एनिमल है सैल है डिवाइड करती रहेगी करती रहेगी अगर सैल डिवाइड करती रहेगी तो क्या बन जाएगी एक लिमिट से आगे कोई भी चीज खराब होती है अगर डिविजन होता रहा होता रहा होता रहा होता रहा होता रहा होता रहा होता है तो क्या होगा It is mildly acidic organic substance which function as a general inhibitor. मलब रोकने वाला. F-C-C acid is able to counter growth. Growth को रोकता है. Counter means रोकना. Promoting, activating oxygen, gibralin and cytokinin. मलब जो oxygen, gibralin and cytokinin. जो growth हो रही थी ना plant की. उसको वो counter करता है. उसको वो रोकता है. यह इसका inhibitory effect है. It has the plan to overcome stress condition. Stress condition मलब जो harmful condition होते हैं. Environment की. उसे वो overcome करता है. मलब कम करता है. Mostly through induction of dormancy. जो dormancy है. Oxygen और जिब्रेलिन की वैसे तो कम हो रही थी है. लेकिन F-C-C acid उस dormancy को बढ़ा देता है. Therefore, it is known as stress harm as well as dormancy. इसको dormancy भी बोलता है. क्योंक्यान है? Function क्या है? Control growth. ये growth को control करता है. By counter-reacting the effect of other hormone. F-C-C acid और ABA. Control growth. ये दूसरे hormone की appositive. Growth को control करता है. महलों inhibit करता है. ठीक है न? Wilting. Wilting मतलब मुर्जाना. जढ़ जाना. पत्यों को जढ़ जाना. जैसे stress condition है. Water की तो पहले scarcity है. कमी है. चाहिए है और लीव में होते हैं इस्टोमेटा. इसलिए जो वोटर है. वोटर हो जाएगा. पानी की और जाता कमी हो जाएगी है न? खाने की खपत हो रही है. और पानी भी उड़ रहा है. तो कुछ ऐसी situation बने. जो दोनों कंडिशन को रोक सके. वो है एपसेसिक एसिड. मला एपसेसिक एसिड से एपसेसन हो जाता है लीव का. लीव गिर जाती है. ठीक है? इसका वैसे जो इस्टोमेटा की संख्या भी कम हो जाएगी. मला एपरेट जो पानी हो रहा था वो भी कम से कम होगा. और जो फूड है, रिजर्फूड मैटेरियर है, उसकी भी खपत कम होगी. इसलिए इस हार्मोन को बोलते है, इस्ट्रेस हार्मोन. ठीक है? इट कोज विल्टिंग एस सेसिजन ओफ लीव. लीव को गिरा जेता है. एजिंग ओफ लीव. ठीक है? एपसिजन, इट प्रमोर्ट एपसिजन ओफ लॉर एंड फूट. एपसिजन लेव बन जाती है, एक्चल में. जैसे ये लीव है, ठीक है? और इसका पैटियोल है. एक लेव बन जाती है, यहां. एक लेव बन जाती है, जो वीक होती है. वीक होती है, बनलों, जो इंका अपनी लेव बन जाती है, जैसे ये एक सैल है, दो सैल के बीच में, अई मिडिल लेमिला है, ठीक है? और फिर यह सैल वोल है, ठीक है, प्राइमरी, सेकेंडरी, टरसरी, इसमदीर, इससे नांब तो जो, शेडिनी लेश है यह भी हो जाती है उसमें कुछ लेजमान करते हैं इस तरह से अपने अपने एलिमेंट पर तोड़ जाती है ठीक है और यहां पर बन जाती है एक वीक लियर इसको बोलते है एपसीशन लियर मलब यहां पर जो इनका बाउंडेशन है न वो कमजोर होता है जैसे हावा चलती है पत्ती गिर जाती है तो यह एपसीशन को प्रमोट करता है एपसीशी कैसी एपसीशन को प्रमोट करता है नबर फॉर डॉर्मेंसी, FCC कैसी कोई डॉर्मेंसी वो बड्स एंड शीट, वो डॉर्मेंट रखता है उसके, मलब जब तक stress condition है, water की कमी है, या variation in temperature है, इस condition में वो बड्स या शीट को डॉर्मेंट रखता है Transpiration, it check check miss रोकना, Transpiration by closure of stomata, so it is used as anti-transparent, इसको anti-transparent के रूप में भी इसको यूज करते हैं, ठीक है, तो ये था आज का टोपिक, आज हमने तीन होर्मोन के बारे में पढ़ा, जीब्रेलिन, जिसका function होता है, growth, overcoming dormancy, flowering, parthenographic fruit और overcoming dwarfism, दूसरा हर्मोन है पढ़ा, cytokinin, जो promote करता है cell division को, इसके function होते हैं, cell division में, prevention of senses, accumulation of nutrients, resistance, power और apical dominance को ये overcome करता है फिर हमने पढ़ा abcic acid, जो inhibited role play करता है, इसके function होते है, control growth, wilting को बढ़ाता है, abscission layer, ये floral fruit में abscission को बढ़ाता है, dormancy को बढ़ाता है, और anti-transparent के root में इसको use करते हैं, तो ये था आज का topic, उम्मीद करती हूँ, आपको ये topic समझ माया होगा अच्छे से, अगर समझ माया विलते हैं, नए topic के साथे दिने, bye, be happy, take care